पिछले एपिसोड में आप सभी ने देखा फ्रैंकलिन का बच्चा घर से भाग जाता है क्योंकि डांटे अब उसके साथ रहने लगता है। लेकिन तभी डांटे को फ्रैंकलिन के बच्चे ने बहुत ही बुरी तरह से क्रिमिनलों से पकड़वा दिया होता है और फ्रैंकलिन इस बात से परेशान हो जाता है। टोनी स्टार्क को बताता है कि उसका बच्चा गायब हो चुका है। तभी टोनी स्टार्क और फ्रैंकलिन ढूंढते हैं डांटे को, लेकिन डांटे मिलता नहीं है, वो बहुत परेशान हो जाते हैं और फ्रैंकलिन अपने बच्चे से पूछता है कि क्या उसी ने डांटे को तो नहीं छुपा दिया है, किडनैप करवा दिया है। और फ्रैंकलिन का बच्चा बहुत ज़्यादा ईविल होता है। और अब आगे। अरे गाइस प्लीज़ मुझे जाने दो घर पे, पापा मेरा इंतजार कर रहे होंगे।
चुप कर बच्चे, हमारे साथ अभी कभी समझा, तेरे को बेचेंगे हम।
अरे बाप रे दोस्तों, कोई मेरे प्लीज़ पापा को बताओ कि असल में फ्रैंकलिन के बेटे चिंटू ने मुझे किडनैप करवा दिया है। Please Guys Video को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब, नहीं तो ये लोग मुझे बेच देंगे। पापा को बताओ, मेरे पापा का नाम टोनी स्टार्क है, वो आयरन मैन है।
चुप कर बच्चे, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हम पैसा कमाएंगे तुझे बेच के, कम से कम तीन चार बिलियन डॉलर में बेचेंगे तुझे।
अरे बाप रे, बुरा फंस गया मैं तो। प्लीज़ अंकल जी मुझे छोड़ दीजिए, मेरी कोई गलती नहीं है, मैंने बॉम्ब नहीं फेंका था।
अब हमें उससे मतलब नहीं है, तूने बम फेंका है या नहीं, हमें तो तू मिल गया। तू बहुत ही अमीर बाप का बच्चा है, इसलिए अच्छा खासा पैसा मिलेगा। हुई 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 हुई।
अरे कोई बचा लो मुझे, प्लीज़ बचा लो। अरे अंकल प्लीज़ मुझे बचा लो।
कहाँ हो गया बेटा? है कुछ नहीं हुआ, चल निकल यहाँ से इंसान, ये हमारे प्रॉपर्टी यहाँ पे, समझा, चल भाग यहाँ से। अरे भैया ये प्रॉपर्टी हमारी है, तुम्हारी नहीं है। ओह लगता है गलत जगह आ चुके हैं हम। ठीक है ठीक है, चलो हम जा रहे हैं यहाँ से, लेकिन तूने बच्चा देखा था, इसके बारे में किसी को मत बताना। ठीक है भैया, किसी को ना बताएंगे, तुम जाओ आराम से।
अरे प्लीज़ मेरे पापा का नाम टोनी स्टार्क है, प्लीज़। और फ्रैंकलिन को बताओ कि मुझे किडनैप कर रखा है, प्लीज़।
हाँ लगता है इसने किडनैप कर रखा है किसी को, लगता है ये बच्चा किडनैप हो चुका है भैया। एक काम करना होगा, जाकर फ्रैंकलिन नाम के शख्स को बताना होगा। वो बच्चा बोला था कि फ्रैंकलिन को बताऊं, इसका मतलब बच्चा किडनैप हो गया है। अरे यह तो बहुत ही गड़बड़ वाली बात है, चलो जल्दी जल्दी चलता हूँ। लेकिन वो फ्रैंकलिन रहता कहाँ होगा? लगता है वो लॉस सेंटोस में ही रहता होगा, जाकर जल्दी उसको बताना पड़ेगा। अरे कोई फ्रैंकलिन नाम का शख्स है?
हाँ भाई मैं हूँ, मैं इधर आ जाओ।
हाँ मिल गया, चलो बढ़िया, हम चीख सही रहे थे, लेकिन कौन है, किसकी आवाज़ आ रही थी भाई सामने तो?
अरे यहाँ पर बेंच पर बैठा हूँ भाई मैं, आ जा जल्दी से। क्या हो क्या, मुझे क्यों ढूंढ रहा है तू?
अरे असल में एक छोटा बच्चा मिला था हमको, उसको कुछ लोगों ने बहुत बुरी तरह से पकड़ रखा था, कहीं ले जा रहे थे। वो बच्चा चीख रहा था कि उसके पापा का नाम टोनी स्टार्क है और फ्रैंकलिन को बताओ जल्दी से कि बच्चा किडनैप हो गया।
अरे बा, किसका मतलब गाइस डांटे किडनैप हो चुका है। अरे शुक्रिया भाई बताने के लिए, बस इतना और बता दे वो किडनैप किसके थ्रू हुआ है और किसने किया है।
आ जाओ आ जाओ, तुम्हें लेकर चलते हैं। हमें वहाँ के इलाके के बारे में बहुत कुछ पता है, लेकिन हमें कुछ लोगों से पूछताछ भी करनी होगी, क्योंकि लास्ट टाइम हमने बच्चे को देखा था, हम वहाँ पर तुम्हें लेकर चलते हैं।
बिल्कुल लेके चल मुझे जल्दी। तो गाइस ये बंदा बहुत ही भला है, मुझे वहाँ लेके जा रहा है जहाँ डांटे को लास्ट टाइम इसने देखा था। भाई जल्दी चल प्लीज़ यार, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है। उसका पापा जो कि टोनी स्टार्क है, बहुत ही फेमस है, मैंने वो जानता होगा तू।
अरे बिल्कुल, हम आयरन को जानते हैं। देखो लास्ट टाइम हमने उसको यहाँ देखा था, यहाँ पर तीन चार लोग थे और साथ में वो छोटा सा बच्चा था।
यहीं से वो सीधे आगे तरफ निकल गए थे, इसके बाद हमको ना पता वो कहाँ था।
ओह ऐसी बात है, तो भाई अब हम क्या करें, कैसे पता करें कैसे ले में वो लोग गए कहाँ हैं?
मेरे पास एक आइडिया, हम आसपास के कुछ लोगों से पूछ सकते हैं, क्या पता वो उन तीन चार इंसानों को जानते हो और शायद हमारी मदद हो जाए इस बच्चे को ढूंढने में। चलो सामने उस घर में चेक करें, शायद कोई हो बता दे।
हाँ बिल्कुल चलते हैं चलते हैं जल्दी जल्दी।
ए दीदी मैं बात सुनो भैया। क्या बात भैया बताओ क्या हुआ? असल में एक छोटे से बच्चे को किडनैप कर लिया गया है, वो सुबह के टाइम यहीं पे तीन चार लोग थे जीप में, तो वो ले गए इस बच्चे को। तो हम क्या करें, हमने कोई ठेका थोड़ी ना लिया है, हम जैसे ही चैटिंग कर रहे हैं, तुम निकलो यहाँ से। अरे प्लीज़ हमको बता दो भाई, देखो बहुत मेहनत हो जाएगी। नहीं नहीं भाई हमको कुछ ना पता, प्लीज़ चले जाए से। अरे भाई बता दो, अब पागल हो गया होगा, निकलो से।
अरे भाई प्लीज़ बता देना।
अच्छा ठीक है, हम तुम्हें एक लोकेशन दे रहे हैं, शायद हमें लगता है वो बच्चे को वहाँ छुपा के रखेंगे, जाके ढूंढो।
ऐसी बात है तो तो चलो गाइस जल्दी जल्दी चलते हैं।
आ जाओ भैया जल्दी आ जाओ, हम तुमको बताते हैं रास्ता कहाँ पर है।
अरे बाप रे गाइस मुझे छोड़ दो प्लीज़, जाने दो।
चुप कर बच्चे, तू कहीं नहीं जाएगा समझा। एक काम करो, इसके बाप के आने का इंतजार करते हैं, अगर इसका बाप आया तो उससे सीधे हंड्रेड मिलियन डॉलर मांगेंगे, वो भी कैश में। <laughs> कोई सोने जवाहरात नहीं, सिर्फ कैश चाहिए हमको।
अरे यार दोस्तों ये हंड्रेड मिलियन डॉलर में मुझे बेचना चाहते हैं, और अगर मेरे पापा के पास इतने पैसे नहीं, वैसे मेरे पापा के पास इतने पैसे हैं, लेकिन हंड्रेड मिलियन डॉलर एक साथ कौन लाएगा इमरजेंसी में। एक मिनट गाइस एक काम करते हैं, हम जल्दी से टोनी स्टार्क को कॉल कर लेते हैं। टोनी स्टार्क कहाँ पर है तू? भाई मैं घर पर हूँ, परेशान हूँ बहुत ज़्यादा। मेरी बात सुन, अभी के अभी जल्दी आ जा क्योंकि मुझे तेरा बेटा मिल गया। क्या मेरा बेटा मिल गया है? बिल्कुल जल्दी आए। एक भाई साहब है, उनको लोकेशन पता है जहाँ हमारे बेटे को, मतलब हमारे डांटे को लेकर गया है। बिल्कुल ठीक है, तो मैं अभी क्या आता हूँ फ्रैंकलिन, तू वहीं पर रुकना। हाँ भाई, और बाकी कुछ पैसे वैसे चाहिए तो बताना, मेरे पास फिलहाल तीन चार मिलियन डॉलर पड़े हैं। हाँ आ जाओ जल्दी से।
ठीक है भैया, टोनी स्टार्क के आने का वेट करते हैं, उसके बाद चलेंगे।
बिल्कुल भाई इसके बाद चलेंगे। हाँ अरे गाइस मुझे जल्दी जल्दी चलना पड़ेगा। अरे नहीं, कार भी बस एक ही बची है। अरे बाप रे, मेरी बाकी कार भी पता नहीं कहाँ चली गई। आह, मैंने फ्रैंकलिन की पिछली बार भी मदद की थी, दस मिलियन डॉलर जब मैंने इसको दिए थे। मेरे पास ज़्यादा कैश नहीं बचा है, सिर्फ तीन चार तीन चार मिलियन डॉलर कैश ही बचे होंगे। बस मैं चाहता हूँ मेरे बेटे को वो गुंडे लोग छोड़ दें। और मेरा आयरमैन का सूट भी तो नहीं है यार कोई, सारे सूट मैंने न्यूयॉर्क छोड़ रखे हैं। जल्दी जल्दी चलना पड़ेगा। फ्रैंकलिन कहाँ पर है तू? मैं आ गया। आजा भाई यहीं खड़ा है। हाँ ठीक है मैं आ रहा हूँ बस। आजा भाई आजा, जल्दी आजा। देखिए यही भाई साहब है। ठीक है ठीक है भाई रोक, मैं कार पार्क करता हूँ। मेरी बात सुनो दोस्तों, तो हमें जल्द से जल्द चलना पड़ेगा, ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए। अरे भाई आओ तो आ एक बार। हाँ ठीक है मैं आ रहा हूँ। भाई मेरी बात सुन, असल में डांटे को जिन लोगों ने किडनैप किया है वो कि नॉर्मल लोग नहीं है, वो असल में बहुत खतरनाक लोग हैं। हो सकता है कि वहाँ पे लड़ने की जरूरत पड़े तो तू अपना आयरमैन का सूट लाया ना। नहीं भाई आयरमैन का एक भी सूट नहीं है, सारे के सारे न्यूयॉर्क में है मेरे। असल में आजकल काम में कुछ कमी आ रही है, इसलिए ज़्यादा पैसे भी नहीं कम रहे मेरे, थोड़ा बहुत ही कैश पड़ा है, तीन चार मिलियन डॉलर। हाँ तीन चार मिलियन डॉलर ये तो बहुत है, हम बचा लेंगे। काम करते हैं उनको पैसा देके अपने बेटे को छुड़ा लेंगे। हाँ बिल्कुल ये बहुत सही है।
ठीक है भैया चलो जल्दी चलते हैं, फिर ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास। हमें लोकेशन पता चल गई है, हम सीधा वहीं पर चलते हैं।
हाँ भाई बिल्कुल चलो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया होगा अगर आप हमें लोकेशन बता दोगे कि हमारा बेटा कहाँ पर है। आ जाओ फ्रैंकलिन जल्दी निकलते हैं। हाँ भाई बैठता हूँ मैं जल्दी से भी।
जाओ भैया अपने भाई को बचा लो।
अरे वो बेटा है हमारा। चलो ठीक है जाविस हम चलते हैं। जाविस तो है भी नहीं, जाविस से क्यों बोल रहा है तो? अरे ऐसी बस आदत लगी है।
तो ठीक है, हम फ्रैंकलिन मुझे रास्ता बता देना। हाँ मुझे उस बंदे ने रास्ता बता दिया है, जल्दी जल्दी निकलते हैं हम। तो गाइस यहाँ पर फाइनली हम आ चुके हैं जहाँ डांटे को छुपाया गया है। देखते हैं डांटे को किस लोगों ने किडनैप कर रखा है, क्या काम है उनका, और अगर मैं कितना पैसा चाहते हैं। बिल्कुल मैं असल में आ, पैसा कार में लेके आया हूँ तीन चार मिनट डॉलर, कोई दिक्कत नहीं है, हम अभी के अभी अपने बेटे को बचा लेंगे। बिल्कुल बचा लेंगे, चल जल्दी ढूंढते हैं उनको।
<laughs> बचेगा नहीं तो डांटे, हम तुझे हंड्रेड मिलियन डॉलर में बेचेंगे।
हंड्रेड मिलियन डॉलर? अरे नहीं, ये कुछ ज़्यादा फी नहीं हो गया है गाइस, असल में मेरा बेटा है। हाँ और ये मेरा भी बेटा ही समझ लो एक साथ से। अरे गाइस आप आ गए? हाँ बिल्कुल हम आ गए। हाँ बिल्कुल बेटा मैं भी आ गया। अरे प्लीज़ मुझे जल्दी बचाओ, इनको हंड्रेड मिलियन डॉलर चाहिए पापा आपसे, तभी छोड़ेंगे मुझे। अरे नहीं हंड्रेड मिलियन डॉलर फ्रैंकलिन इतना पैसा तो मेरे पास नहीं है, मेरे पास तो सिर्फ तीन चार मिलियन डॉलर है।
क्या बोल रहा है टोनी स्टार्क, तेरे पास तीन चार मिलियन डॉलर है, जिसका मतलब तुझे अपने बेटे की जान प्यारी नहीं है। <laughs> तो चुपचाप निकल जाए यहाँ से, नहीं तो तुझे यहीं पटक के मारूंगा।
अरे नहीं ये तो गड़बड़ हो जाएगी, अब क्या करें फ्रैंकलिन हम? तू चिंता मत कर भाई, मैं कुछ जुगाड़ कर लूँगा। फिलहाल एक काम करते हैं, यहाँ से मैं निकलना होगा। ठीक है हम निकलते हैं जल्दी जल्दी। अब कुछ समझ नहीं आ रहा मैं करूँ क्या। अरे बाप रे ये तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो गई। अरे नहीं फ्रैंकलिन यार, मैं अपने बेटे को खो ना दूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, जल्दी बैठ। हाँ भाई मैं बैठ रहा हूँ जल्दी से। अरे यार गाइस बहुत गड़बड़ होगी, अब हम इतना पैसा कहाँ से लाएंगे। Please Guys आप ही जल्दी से एक काम करो, कमेंट में फ्रैंकलिन ओपी लिख दो या IRONMANOP, हमारे पास सपोर्ट तो मिल जाएगा आप सभी का, क्या पता हम अपने बेटे को बचा लें। बिल्कुल गाइस हमें अपने बेटे को बचाना होगा। फ्रैंकलिन अब मैं क्या करूँ भाई, मेरा तो जीने मरने का भी मन नहीं कर रहा, कहाँ जाऊँ कुछ समझ नहीं आ रहा। भाई चिंता मत कर, मैं तेरे साथ हूँ, मैं काम कर कार से बाहर निकल, मैं तुझे समझाता हूँ। अच्छा ठीक है मैं निकल गया कार से बाहर, अब बता क्या करना है। देख मेरी बात सुन टोनी स्टार्क, असल में मैं चाहता हूँ कि तू कुछ फंड रेज करे, मैं करे। अरे पागल क्या फ्रैंकलिन, मेरे पास सिर्फ तीन चार मिलियन डॉलर है यार, हंड्रेड मिलियन चाहिए, इतना फंड कहाँ से रेज करेंगे। अरे नहीं फिर तो मेरे पास एक ही तरीका है भाई, मुझे पैसे चुरा वुरा के लाना होगा। अरे नहीं भाई चल ठीक है, तुझे जो सही लगे कर, हमें अपने बच्चे को बचाने के लिए कुछ ना कुछ करना होगा। मैं भी कहीं जाता हूँ पैसा इकट्ठा करता हूँ, तू भी पैसा इकट्ठा कर, उसके बाद हम अपने बेटे को किसी भी हालत में बचा करेंगे। बिल्कुल भाई तू सही कह रहा है, हम अपने बेटे को किसी भी हालत में बचा के रहेंगे। तो चल अभी के अभी करते हैं, चलते हैं यहाँ से। टोनी स्टार्क ध्यान रखना। बिल्कुल मैं ध्यान रखूंगा, जल्दी चलना होगा गाइस, मुझे किसी भी हालत में न्यूयॉर्क पहुंचना होगा अभी के अभी, और जाकर मुझे आयरन मैन के सूट बेचने होंगे। अरे नहीं इतनी जल्दी हंड्रेड मिलियन डॉलर देगा कौन यार, दिक्कत तो यही है गाइस, वो भी कैश में, यही तो परेशानी है। चलो गाइस टोनी स्टार्क तो गया, अब मेरे पास एक कमाल का आइडिया है। मुझे शहर के ही नहीं देश के सबसे बड़े माफिया को किडनैप करना होगा या टोनी स्टार्क से करवाना होगा। उसके बाद गाइस हमें हंड्रेड मिलियन डॉलर कैश मिल जाएगा, क्योंकि माफियाज पर ही इतने ज़्यादा कैश रहते हैं। क्योंकि गाइस ये लोग ऑनलाइन बैंक वैंक में तो पैसा रखते नहीं है, बस अपने पास कैश रखते हैं। इसलिए गाइस मुझे किसी ना किसी से पता करना होगा। ए भाई लोग मेरी बात सुनो, ए दीदी, ए भाई मेरी बात सुनो, शहर का सबसे बड़ा गुंडा कौन है तुमको पता है?
क्या बात भैया? हम गुंडा, हमारा नाम मिश्रा है, तुम बताओ पीट के बताएं तुमको कितने बड़े गुंडा है।
अबे तेरी हालत से तो बिल्कुल तू गंजू लग रहा है, चल निकल यहाँ से, फालतू आदमी कहीं का। देख रहे हो गाइस?
ठीक है जा रहे हैं, देख लेंगे बाद में।
गाइस ये बंदा तो गया बेकार में। अब एक काम करते हैं, जल्दी से किसी और को ढूंढते हैं। मुझे जल्द से जल्द शहर का सबसे बड़ा माफिया के बारे में पता करना होगा, उसके बाद टोनी स्टार्क को इन्फॉर्म करना होगा। एक मिनट ना आंटी से पूछते हैं, हे आंटी।
क्या बोल रहे हो? आंटी नहीं बोला मुझे, मैं तुम्हारी उम्र से छोटी हूँ।
अच्छा ठीक है ना, मुझे बस इतना जानना है, शहर का कोई बड़ा माफिया है।
अरे मैं हिस्टोरिकन हूँ, मुझे हिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट है।
इंटरेस्ट है तो जल्दी बता दो क्या है।
हम्म बताती हूँ कौन है वो।
ओ गाइस इसका मतलब कौन है मुझे पता चल गया। देखिए गाइस उसका नाम सुनते ही कैसे भग रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर कोई कल्लू माफिया है, बहुत ही कमाल का, तो मुझे जल्द से जल्द उसको ढूंढना पड़ेगा। लेकिन ये कल्लू माफिया मिलेगा कहाँ पर? अरे बाप रे, अब तो गाइस टोनी स्टार्क ही कुछ कर सकता है। एक काम करते हैं, हम सीधा टोनी स्टार्क को कॉल लगाते हैं, जल्दी से लगाता हूँ। अरे ये रहा नंबर। हेलो टोनी स्टार्क, अरे जल्दी कॉल उठा भाई। हेलो, हाँ क्या बात है फ्रैंकलिन, काम हो गया भाई। असल में मुझे शहर का एक इतना बड़ा माफिया के बारे में पता चला है जिसका नाम है कल्लू माफिया। अरे मैं तो उसको जानता हूँ। ओ तो प्लीज़ जल्दी जल्दी काम कर, उसको किडनैप कर किसी भी तरह से। मैंने सुना है आज वो लॉस सेंटोस में नॉर्मल भेस में आएगा, वो चाहता है नॉर्मल इंसानों जैसी ज़िंदगी जीना। ओ तो कल्लू माफिया नॉर्मल इंसानों के भेस में इन शहर वासियों में निकला है, इसका मतलब यही बेस्ट जगह है। जब गाइस ये अपने किले में रहता है तो सच बता रहा हूँ, इसके पास कम से कम तीन से चार हज़ार तो गार्ड रहते हैं। इसके पास तक कोई भी इस देश की सरकार पहुँच नहीं सकती। लेकिन होगा कौन, मुझे उसे ढूंढना पड़ेगा। यहीं कहीं वो कल्लू माफिया होना चाहिए। वो कैसा होगा? अरे बाप रे, कुछ समझ नहीं आ रहा, चेक करना पड़ेगा। गाइस आपको इनमें से कोई माफिया टाइप लग रहा है तो बताओ। एक मिनट, ये कौन है?
हम्म भैया बहुत बढ़िया पैसा एकदम सही लग रही है चीन।
एक मिनट है भाई साहब का नाम क्या है?
तुझे नाम से क्या मतलब भाई, मुझे अपना काम करने दे।
लगता है गाइस यही कल्लू माफिया है। अरे आप कल्लू माफिया को जानते हो भाई? वो असल में थोड़ा सा काला सा दिखता है।
हमको ना पता भाई तुम किस बारे में बात कर रहे हो। देखो फ़ोन चलाने दो हमको, दिमाग खराब हो रहा है, निकलो ऐसे।
गाइस यही है, इसको ही पकड़ना पड़ेगा मुझे।
क्या बकवास किया जा रहे हो?
तेरी तो अभी तेरी बैंड बजाता हूँ मैं, तू ही कल्लू माफिया है। सुन, अगर यहाँ से हिला ना तो तेरी बैंड बजा दूंगा मैं। देखा गाइस मैंने फाइनली कल्लू माफिया को पकड़ लिया। और यहाँ से तो काम करता हूँ, जल्दी से फ्रैंकलिन को कॉल लगाता हूँ और बोलता हूँ हमने कल्लू माफिया को पकड़ लिया है, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं है ये कल्लू माफिया है भी या नहीं। अगर ये हुआ तो इससे हम हंड्रेड मिलियन डॉलर कैश ले सकते हैं, उसके बाद अपने बेटे को बचा सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलो जल्दी जल्दी चलते हैं, आराम से आराम से। ये ये बहुत ही बढ़िया। तो ठीक है, यहाँ पर मैंने इसको लिटा दिया। तो ठीक है, अब एक काम करता हूँ, जल्दी से इसको कार में डालता हूँ चुपचाप और लेकर यहाँ से निकलता हूँ। फिर मैं और फ्रैंकलिन इससे हंड्रेड मिलियन डॉलर का कैश निकालेंगे और अपने बेटे को बचा लेंगे। अरे बाप रे, एक मिनट, ये तो मेरे पीछे
ए, हमारे बॉस को छोड़ते छोड़ेंगे नहीं।
अरे गाइस इसका मतलब जरूर कल्लू माफिया ही है, इसकी गैंग मेरे पीछे लग गई। आप एक काम करो, जल्दी से कमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिखो, नेक्स्ट पार्ट में मैं अपने बेटे को बचाऊंगा।